Humanity आज की टाइम में बिल्कुल भी exist नहीं कर रही है इंसान इतना selfish हो गया है कि वो अपने मझे के लिए जानवरों को हानी पहुचा रहा है बुरी कदर मार रहा है, तकलीब दे रहा है कुछ-कुछ तो इस हद तक पहुच जाते हैं कि उनको गरम-गरम तार के कैन के अंदर डाल देते हैं और वैसे ही छोड़ देते हैं आज कल आपने इंस्ट्राग्राम या शोशल मीडिया में वीडियोस देखी होंगी कि एक इंसान ने एक अपनी स्नैपचैट स्टोरी के लिए एक डॉगी को शॉट गन से मार दिया फिर कुछ बच्चों ने हाइदराबाद में तीन पपीस को जिन्दा जला दिया और आसपास की लोगों ने उनको कुछ करा भी नहीं रोका भी नहीं फिर एक MBBS के स्टुडेंट दोस्तों सोचे डॉक्टर बनने आला था उसने अपने मज़े के लिए डॉगी को छट से फेक दिया आप सभी खुदी सोचे उस डॉगी पर कित्ती बीती होगी उस टाइम पर इतनी पढ़ाई करके इतना घटिया काम कर रहे हैं ऐसे लोग हमारी सोर्साइटी में गंदगी फैला रहे हैं इनको बहुत कड़ी सगड़ी सजा मिलनी चाहिए एक बेजुबान जानवर को तकलीफ पहुचाने में क्योंकि वो सेल्फ डिफेंस नहीं कर पाया उस टाइम पर अपने साथ हमें हर जानवर चाहे वो एक डॉगी हो बिली हो सड़क बेगाई हो सबके हल्प करनी चाहिए क्या फायदा हमारा इत्ता पर लिखे जब हम किसी बेजुबान असाय जानवर की बिलकुल भी मदद नहीं कर सकते हैं इंडिया में दोस्तों इस सबसे जादा है कुछ लोगों की मेंटलिटी तो इती घटिया होती है कि वो मेल डॉगीज को तो अच्छे से पालते पर जो फीमेल डॉगीज होती है उनको गंदे-गंदे सबसे पुकारते हैं भगा देते हैं एक टुकड़ा रोटी का देने में खत्राते हैं मेरी आप सबसे ये गुजारिस है कि अगर आपको कहीं भी बेसा है जानवर दिखता है तो उन्हें खाना दीजिए हुमेनिटी दिखाईए बदले में वो आपकी रक्षा ही करेगा आप देख लेना कोई जानवर खत्रे में है तो उसको बचाईए दोस्तों भ दूआएं जो लगेंगी हमेशा याद रखिए जहां पैसा काम नहीं आता वहां दूआ काम आती है पैसा सब कमाते हैं पर दूआ कमाना भी सीखिए एक बेजुबान के मदद करके दूआ चाहे किसी की भी हो बले जानवर बूल नहीं सकते पर उनके पास भी दिल है इमोशन के जरिए प्लीज हेल्प देम और वीडियो को शेर जरूर करें जादा से जादा ताकि यह मैसे सब तक पहुंचे और लोग एक सही काम की तरफ बढ़ें वीडियो अच्छा लगा तर लाइक जरूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें एड़ यही बोलूँगा की प् बढ़ें और टेक्राइब